Hello Aquarius, June month आने वाला है, इनफैक्ट आ ही गया है और मुझे पता है आप सब लोग इस चीज़ को लेके बहुत क्यूरियस हैं, उत्सुक हैं कि जून मंथ कैसे जाने वाला है, करियर कैसा होगा, हेल्थ कैसी होगी, प्यार में क्या होगा, ब्लेसिंग्स कौन सी है, इश्यूज कौन से होंगे। I know, I know, सब्र रखें। इस रीडिंग में मैं आपको ये सारी चीज़ें बताने वाली हूँ। हेल्थ, वेल्थ, करियर, फाइनेंस, पैसा, लव, सारी चीज़ें कवर करेंगे इस रीडिंग में, ठीक है। स्टार्ट करते हैं रीडिंग। यूनिवर्स प्लीज़ बताएं जून मंथ कैसा जाने वाला है एक्वेरियस के लिए, क्या मैसेजेस हैं for the month of June. Oh my God, oh God, okay. <laughs> ये तो बड़ी मिक्स्ड रीडिंग है एक्वेरियस, ठीक है, देखते हैं। ओके, तो एक्वेरियस देखिए हमारे पास तीन कार्ड्स हैं। हमारे पास हैं दो लवर्स, टेम्परेंस, डेविल। अब आपके पास तीनों मेजर आर्काना कार्ड्स हैं, आपके पास कोई माइनर आर्काना कार्ड आया ही नहीं है। तो यहाँ पे ना यूनिवर्स आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि एक तो हमारे पास लवर्स है, तो, अम, लवर आता दिख तो रहा है मुझे आपका, इवन दो ये लव एंड कनेक्शन डेक मैं सेपरेटली दोबारा उ-, अ, उसमें से कार्ड्स निकालूंगी सिर्फ लव के लिए। यहाँ पे आपका लव कनेक्शन दिख तो रहा है मुझे, बट समहाउ हमारे पास डेविल भी है यहाँ पे गाइज। तो हमारे पास डेविल जब होता है ना तो ऐसा मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि ये चीज़ थोड़ी बहुत अच्छी वर्कआउट नहीं करेगी। आपका अगर करंट रिलेशनशिप है या कोई आने वाला है, या अगर कहते हैं ना थोड़ा सा इंटरेस्ट है, झुकाव है किसी की तरफ, इंक्लिनेशन है अगर किसी की तरफ, तो वो चीज़ बहुत क्यों अच्छी तो नहीं मुझे दिख रही है, क्योंकि, अ, डेविल हमें ये बताता है कि किसी तरीके का ना डिपेंडेंसी है आपकी। आप या तो लवर कार्ड है हमारे पास, प्यार बहुत है, बट आप किसी पे डिपेंडेंट हो, सो मच सो कि वो चीज़ एडिक्शन बन गई है आपकी। वो इंसान, वो उस इंसान का सपोर्ट, साथ, वो एक डिपेंडेंस ज़्यादा बन गई है यहाँ पे। ऑल्सो हमारे पास क्योंकि टेम्परेंस है, ठीक है, अब टेम्परेंस हमें ये बताता है कि आप ना किसी तरीके से हील भी कर रहे हो, आपकी हीलिंग चल रही है अभी इस टाइम पे। अम, हीलिंग के साथ साथ टेम्परेंस हमें रिकंसिलिएशन भी बताता है। या तो आप अपने किसी एक्स के साथ रिकंसाइल कर रहे हो एक्वेरियस, या आपको लगता है कि ये आपका लवर है बट वो एक्चुअली में आपका लवर है नहीं। अ, म-, मतलब वो इंसान शायद हो सकता है कि आपको आपको एक होप दे के बैठे हुए हैं कि हाँ हम शादी करेंगे, हाँ हम साथ में रहेंगे, हाँ हमारा बहुत अच्छा होगा। एक आगे फ्यूचर प्लानिंग होती है ना, फ्यूचर की बातें, तो मुझे ऐसा लग रहा है आप उनके संग रिकनसाइल कर रहे हो और आपकी उनके साथ ये फ्यूचर प्लानिंग चल रही है, जबकि उस इंसान की कभी वो इंटेंशन है ही नहीं आपके साथ रहने की। अगेन आपको ये सुन के हो सकता है अच्छा ना लगे, आप रीडिंग बंद करना चाहें बंद कर सकते हैं, बट अब जो है सो है। रीडिंग में, कार्ड्स में मैं झूठ तो नहीं बोलूँगी जस्ट because आपको अच्छा लगे। आप हील भी कर रहे हो साथ साथ, ऐसा नहीं है आप हील कर रहे हो। हो सकता है बाय एंड ऑफ जून या जुलाई मिड तक आपको समझ भी आ जाए कि ये क्या गेम्स प्ले कर रहा है ये इंसान, बट अभी तो आप बहुत ही प्यार में हो, ठीक है, अभी आप प्यार में हो, आप हील कर रहे हो। कुछ लोगों के लिए ये उनकी पास्ट की एनर्जी भी हो सकती है कि उनका पास्ट पर्सन जो था वो एक डेविल का रूप में था, क्योंकि वो आप उन पे बहुत डिपेंडेंट थे, आपके लिए वो प्रॉपर एक एडिक्शन टाइप थे कि वो इंसान नहीं है तो मैं कुछ कर ही नहीं पाऊंगी या पाऊंगा, मैं कुछ, आप कुछ काम ही नहीं कर पाओगे उनके बिना, वैसी सी एक एनर्जी आ रही है। बिल्कुल इमोशनली भी डिपेंडेंट, मेंटली भी डिपेंडेंट। एक होता है ना बिल्कुल दो, दो जिसमें एक जान, वो सुनने में अच्छा लगता है बट है, होता बहुत टॉक्सिक है। वो बॉलीवुड मूवीज़ ने रोमांटिसाइज करके हमको अच्छा फील करना आ, क्या कहते हैं ना, एक वो बता दिया है। बट जैसे अब कबीर सिंह ही आप ले लो <laughs> तो कोई थप्पड़ मारे किसी को ये है तो नहीं ठीक, बट एनीवे, तो यहाँ पे मुझे ये वाइब्स दिख रही हैं। दूसरी चीज़, हम लव एंड कनेक्शन डेक से देखेंगे कि एक्वेरियस के लिए क्या है। Pucker up buttercup, time to make a demonstration, you glow we beam. तो देखिए यहाँ पे ना आप ना अभी एक्वेरियस एक लव मैग्नेट हो इस टाइम पे, आप हर तरफ से लव अट्रैक्ट कर रहे हो। तो हो सकता है ये इंसान बहुत पॉजेसिव हो रहा हो आपके बारे में, या फिर ये भी हो सकता है कि जो बाकी लोग आपको प्यार दे रहे हैं, आपको एक होता है ना एक प्यार सिर्फ रोमांटिक एंगल से नहीं <clears throat> किसी भी एंगल से हो सकता है, आपके पेरेंट्स का प्यार, आपके भाई बहन का प्यार, आपके फ्रेंड्स का प्यार, तो आपको सब जगह से प्यार मिल रहा है, बिल्कुल लव मैग्नेट टाइप हुआ हुआ है अभी सिचुएशन। बट ये भी हो सकता है कि आप इस इंसान में इतने ज़्यादा इन्वॉल्व हो कि आप दूसरों का प्यार देख ही नहीं पा रहे हो। बहुत प्यार है हमारे पास, लवर्स है हमारे पास, पकर और बटर कप है, तो प्यार तो बहुत है। अब आपने चूज करा है कि आप आ, उसी नेगेटिविटी में रहोगे, उसी टॉक्सिसिटी में ही आपको प्यार नज़र आ रहा है, तो फिर मैं क्या कर सकती हूँ उसमें? तो यूनिवर्स भी कुछ नहीं कर सकता। यूनिवर्स आपको राह दिखा सकता है, अब आप गलत रास्ता चुनो तो वो आपकी गलती।
Time to make a demonstration, you glow we beam. देखिए मैंने आपको थोड़ा सा बताया, ये इंसान पॉजेसिव हो सकता है, ये इंसान आपको स्पेस नहीं देता है और हो सकता है आप भी इनको स्पेस, इनको स्पेस नहीं देते हो, क्योंकि यहाँ पे ना वी वाली एनर्जी बहुत दिख रही है। वैसे मैं आपको बताऊं, ये बहुत पॉजिटिव कार्ड है, you glow we beam बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। यहाँ पे इसकी पॉजिटिविटी थोड़ी सी ओवरशैडो हो रही है क्योंकि यहाँ पे डेविल है हमारे पास और यहाँ पे रिकन्सिलिएशन भी है हमारे पास। तो यहाँ पे ना वी वाली एनर्जी ज़्यादा है। इंडिविजुअल जो इंसान की एक अपनी पर्सनालिटी होती है, अपनी पहचान होती है, एक, एक अपनी चीज़ होती है ना कि ये मैं हूँ, वो आय वाली जो चीज़ होती है ना कि आप क्या हो भाई, वो यहाँ पे मिसिंग है। तो यहाँ पे ना मेरे ख्याल से इस रिलेशनशिप में आपने अपनी इंडिविजुअलिटी लूज़ कर दी है, लूज़ कर दी है, या फिर अगर ये इंसान आने वाला है तो आप लूज़ कर दोगे। अगर आप ये रीडिंग सुन रहे हो तो थोड़ा ध्यान रखना भाई, अगर सुन लिया है, पता लग गया है तो मत जाना इस रिलेशनशिप में। Time to make a demonstration, यहाँ पे ना मुझे ऐसा लगता है ये इंसान ना बहुत दिखावे में बिलीव करता है। दिखावा पैसे को लेकर नहीं, दिखावा इस चीज़ को लेकर कि मैं कितना प्यार करता हूँ या करती हूँ Aquarius से। जब लोग आसपास होते हैं तो ये बहुत ज़्यादा दिखाने लग जाते हैं कि वो कितना प्यार करते हैं आपसे, तो बाकी लोगों को भी लगता है कि अरे यार ये तो बहुत ही प्यार करता है Aquarius से। तो वो ना थोड़ी मैनिपुलेशन होती है, वो थोड़ी गेम्स प्ले करना, मैनिपुलेट करना, ताकि जब आप ब्रेकअप करो कल को तो आपके आसपास वाले लोग आप ही को गलत बोलें कि तुमने ना एक बहुत अच्छा इंसान जा लेने दिया। होता है ना, आसपास वाले सब अपनी टिप्पणियां देते हैं without knowing the context, without knowing कि चल क्या रहा था भाई रिलेशनशिप में। वो सब अपने लगे हुए होते हैं बोलने में कि तुमने अच्छा नहीं करा उसको छोड़ के। <laughs> तो वैसा सा कुछ आपको सुनने को मिल सकता है क्योंकि ये इंसान बाकी सबको ये बिलीव करवा देगा कि ये अच्छा है, जबकि ये नहीं है। देखते हैं टी लीफ फॉर्च्यून डेक से यूनिवर्स के पास क्या है मैसेजेस आपके लिए। Aquarius यूनिवर्स प्लीज़ बताएं Aquarius के लिए क्या मैसेजेस हैं। Vulture, depression, anxiety, worry that someone is against you. देखिए इसमें साफ सीधी सी बात यूनिवर्स बता रहे हैं कि worry that someone is against you. तो कोई आपके अगेंस्ट होगा या नहीं होगा वो तो पता नहीं, बट आप सोच ज़रूर रहे हो कि कोई आपके अगेंस्ट होगा। या हो सकता है ये जो इंसान है ये आपको, अ, मुझे जो एकदम से थॉट आया सबके संग रेजोनेट नहीं करेगा, बहुत स्पेसिफिक मैसेज है, हो सकता है ये इंसान आपको आपके फ्रेंड्स के अगेंस्ट कर दे और आपको ये बिलीव होना शुरू हो जाए कि मेरी फ्रेंड मुझे बोल रही है कि यार ये लड़का अच्छा नहीं है या ये लड़की अच्छी नहीं है, सुन तू बाहर निकल आ इस रिलेशनशिप से, और आपको लगे कि ये तो मेरे लिए अच्छा नहीं चाहती है, ये मुझे गलत सलाह दे रही है। तो आप इस चीज़ में बिलीव करना स्टार्ट कर दो कि कोई आपके लिए बुरा चाहता है, जबकि ऐसा हो नहीं। तो उसी चीज़ की डिप्रेशन, उसी चीज़ की एंग्जाइटी, उसी चीज़ की वरी कि लोग आपका रिलेशनशिप तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, लोग आपको कुछ कर रहे हैं, बता रहे हैं, भड़का रहे हैं, कोई भी हो सकता है, बट थोड़ी सी डिप्रेशन एंग्जाइटी की, देखिए कभी भी आप जब किसी भी हेल्दी रिलेशनशिप में, ये मेरी एक फ्रेंड से बात हो रही थी, उसने मुझे ये चीज़ बोली, जब चीज़ें हेल्दी होंगी ना, जब चीज़ें अच्छी होंगी, पॉजिटिव होंगी, तो आपको कभी भी सेकंड थॉट्स नहीं आएंगे, आपको कोई एंग्जाइटी नहीं होगी, कोई फियर नहीं होगा, कोई स्ट्रेस नहीं होगा। अगर रिलेशनशिप अच्छा है तो एंग्जाइटी, फियर, वरी से परे होगा आपका रिलेशनशिप। अगर ये सारी चीज़ें हैं आपके कनेक्शन में तो वो कनेक्शन में आपको होना ही नहीं चाहिए। ये बहुत ही अच्छी चीज़ मेरे एक फ्रेंड ने बोली थी मुझे, तो मैंने सोचा मैं आपको बता देती हूँ। Ink pot, problems to be resolved. दिक्कतें हैं, ये है दिक्कत। <laughs> प्रॉब्लम्स टू बी रिजॉल्व, आपकी दिक्कतें हैं लाइफ में, आप उनको जब तक ठीक नहीं करेंगे आप उसी में ही फंसे रहेंगे, आप उसी में ही उलझे रहेंगे। आपका डिप्रेशन, एंग्जाइटी कहीं पे नहीं जाएगा, वो आपके साथ ही चलता रहेगा दिन रात, सुबह शाम। अगर आप प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट नहीं करेंगे तो। अगर आपको लगता है कि इनसे बात करके, हालांकि जो लोग देखिए, जो लोग पीठ पीछे मैनिपुलेशन कर रहे होते हैं ना, उनसे आप सामने बात भी करोगे, कन्फ्रंट करोगे, वो बोलेंगे नहीं, वो बोलेंगे तुम पागल हो, तुम मुझ पे शक कर रही हो, you are crazy. <laughs> तो वो आपको पागल बना देंगे और, और एंड में ना आप ही सॉरी बोल रहे होगे उनको। तो यहाँ पे मुझे थोड़ी सी ना नार्सिसिस्टिक वाइब आ रही है, तो वो चीज़ मत होने दो यहाँ पर, वो चीज़ मत होने दो, क्योंकि मुझे ना आपकी हेल्थ ख़राब होती दिख रही है यहाँ पे। हेल्थ नहीं ख़राब होनी चाहिए। कोई भी सिचुएशन, कोई भी हो, जॉब हो, रिलेशनशिप हो, एग्ज़ाम हो, पेरेंट्स हो, भाई बहन हो, भाई कोई भी हो, आपकी हेल्थ तक नहीं पहुंचनी चाहिए। अगर आपकी तबीयतें ख़राब हो रही है ना, तो मतलब चीज़ बहुत बहुत ही आगे बढ़ चुकी है। क्रिब, बर्थ और कंसेप्शन ऑफ अ चाइल्ड और एंटरप्राइज। देखिए आपके, um, अगर आप मैरिड हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, um, लिव इन में हैं, जैसा भी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, मैं मॉरल और एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बोल रही हूँ। हो सकता है आप बेबी, अ, कोई आने वाला हो आपकी लाइफ में, अ, क्योंकि हमारे पास क्रिब है यहाँ पर, पालना है, तो बेबी आने वाला हो कोई आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ में, आपके पार्टनर की लाइफ में, आपकी फैमिली में किसी की लाइफ में। बट, अ, ये जून मंथ में तो नहीं आएगा। By end of the year ना आपका ये हो जाएगा कि हाँ, अगर आप कंसीव करने का ट्राई कर रहे हो तो कंसीव हो गया, वैसे वाली चीज़। तो अगर आप कर रहे हो तो ओके, ऑल द बेस्ट. अगर आप नहीं प्लान कर रहे हो तो प्रोटेक्शन यूज़ करो प्लीज़। ऑल्सो um, हो सकता है आप कोई अपना छोटा मोटा कोई बिजनेस स्टार्ट करो, घर से बिजनेस कई लोग स्टार्ट करते हैं ना, तो वो स्टार्ट हो। जिस अगेन मैं आपको बोलूँगी वो तब स्टार्ट करना जब आपकी एंग्जाइटी, वरी, स्ट्रेस सब खत्म हो चुका हो। एंग्जाइटी और स्ट्रेस के साथ कोई नई चीज़ मत स्टार्ट स्टार्ट करना प्लीज़। ये मेरी सजेशन है, सुझाव है। आगे आप ज़्यादा समझदार है अपनी लाइफ के लिए। Dolphin, financial gain usually coming from something you did in the past, कोई इन्वेस्टमेंट, स्टॉक, कहीं पे किसी को पैसा उधार दिया हो अब वापस आ रहा है, कभी किसी को किसी आ, कहते हैं ना आपका हाउस हेल्प होता है उसकी हेल्प कर दी, ऐसे ही एक कर्मा भी तो अच्छा इंसान बनाता है कभी कभी, तो आपने अपने हाउस हेल्प की कभी मदद कर दी, फाइनेंशियली मदद कर दी, और अब आपको किसी और जगह से ढेर सारा पैसा मिल रहा है। क्यों? क्योंकि कर्मा आपको हेल्प कर रहा है, आपका कर्मा अच्छा है तो पैसा आ रहा है गाइस, आपको खूब सारा पैसा आ रहा है। कोई इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है, उसका रिटर्न भी आ सकता है। Dogs, getting together with friends, आप दोस्तों से मिलने वाले हैं, बैठ के बातें करने वाले हैं, वो बातें कैसी होंगी, आ, मुझे ऐसा लग रहा है वो फ्रेंड्स आपको सब मिल के बोलने वाले हैं कि भाई अब बाहर निकलो इस चीज़ से, बट आपका कोई तो गेट टुगेदर होने वाला है फ्रेंड्स के साथ। हो सकता है कोई छोटी सी ट्रिप पे भी जाओ अपने फ्रेंड्स के साथ, बट um, पता नहीं रेजोनेट करे नहीं करे। देखते हैं एस्ट्रल हाउस में क्या है हमारे पास Aquarius के लिए। वेल्थ, ये तो बहुत ही क्लियर साइन हो गया Aquarius. अब इससे ज़्यादा तो मैं क्या ही बोलूँ, आपके पास फाइनेंशियल गेन है, वेल्थ है, पैसा बहुत आ रहा है, आपको बस अपनी प्रॉब्लम्स सॉर्ट आउट करनी है और ये सोचना बंद करना है कि कुछ तो मेरे अगेंस्ट हो रहा है, कुछ तो मेरे अगेंस्ट हो रहा है, क्योंकि जो चीज़ आपके अगेंस्ट हो रही है आप उस इंसान के साथ हो जो आपको इमोशनली मैनिपुलेट करता है, जो कि कहते हैं ना कि एक इंसान की जॉब चेंज हुई और वो आपको बोल रहा है कि मेरी जॉब चेंज हो गई है और मेरी सिटी भी चेंज हो गई है, तो तुम भी करो ना मेरे संग सिटी चेंज, और आप अपनी फैमिली, अपनी जॉब, अपने दोस्त सब छोड़ के सिटी चेंज कर लेते हो उनके साथ। तो अच्छी बात है अपने पार्टनर के संग इधर से उधर जाना, पार्टनर या जो भी है ये इंसान, ज़रूरी नहीं है पार्टनर हो, अच्छी बात है, बट थोड़ी सी ना अपनी एक इंडिविजुअलिटी और पर्सनैलिटी और अपनी इंडिपेंडेंस मेंटेन करके रखो। सारी चीज़ें दूसरे के हाथ में मत दो कि आप डिपेंडेंट हो जाओ उस इंसान पे, वो मत करो। देखते हैं चार्म्स में हमारे पास क्या है अब। यूनिवर्स प्लीज़ बताएं चार्म्स से क्या मैसेजेस हैं आपके पास। Spoon, अब देखिए स्मून स्मून स्पून जो है, स्पून क्या करता है जब हम खाना खा रहे होते हैं, यूजुअली कई लोग हाथ से खाते हैं, कई लोग स्पून से भी खाते हैं, वेस्टर्न कल्चर, बट स्पून से खाते टाइम खाना बहुत ही नीटली खाया जाता है, बहुत अच्छे से, एक सोफिस्टिकेशन आती है। मुझे तो हाथ से खाना भी पसंद है, मतलब सोफिस्टिकेशन तो हाथ से खाने में भी है, ऐसा कुछ नहीं है, बट स्पून से नीटली खाया जाता है। तो यहाँ पे ना कोई तो आप कुछ ऐसा मूव प्ले कर रहे हो या कुछ तो ऐसा कर रहे हो जो बहुत ही नीटली करा है आपने, बहुत स्मूथली करा है अपने ऑफिस में। मतलब यूजुअली आप मैनिपुलेटिव हो नहीं, आप गेम्स प्ले करते नहीं हो, बट मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे आपने कोई तो एक ऐसा बहुत ही स्मार्ट मूव प्ले करा है कि दूसरा जना समझ ही नहीं पाया कि वो फंस गया उसमें, और वो ज़रूरी था। ये स्मार्ट मूव बहुत ही बहुत ही अच्छी चीज़ है। थैंक गॉड कि मुझे आपकी रीडिंग में ये ये चीज़ आई, ये इंट्यूशन आ रही है अब। तो वो स्मार्ट मूव ना आपको बचा लेगा बाकी सारी चीज़ों से। आप कुछ तो बहाना मार जाओगे, कुछ तो बोल जाओगे, और वो आपको ये सारे डिप्रेशन और एंग्जाइटी और वो जो इंडिपेंडेंस लूज करने वाली चीज़ है ना, उससे आप बच जाओगे। शैम्पेन, देखिए सेलिब्रेशन फ्रेंड्स के साथ आपका हो ही रहा है, गेट टुगेदर हो सकता है, किसी की एंगेजमेंट हो, किसी की शादी हो, किसी का हो सकता है बेबी होने वाला हो, तो सेलिब्रेशन है। बट कुछ सेलिब्रेशन गेट टुगेदर वाली फीलिंग आ रही है मुझे। हो सकता है किसी आपने या आपके किसी करीबी ने कोई गोल सेट करा हो, वो गोल अचीव हो रहा हो, प्रमोशन हो गई हो, तो उस चीज़ से रिगार्डिंग आपका कोई सेलिब्रेशन हो सकता है। कैट, अब देखिए दो तीन चीज़ें हो सकती हैं, या तो आप कैट पर्सन हो सकते हैं, आपको कैट्स बहुत पसंद है, या फिर ये जैसे कैट सो रही है तो आपको सोना बहुत पसंद है कि सोते रहो <laughs> ठीक है, अ, वैसी सी एक वाइब आ रही है मुझे। दूसरी तीसरी चीज़ ये हो सकती है कि जैसे कैट्स होती है ना, बहुत टची नहीं होती हैं, बहुत ज़्यादा ऐसे चिपकना नहीं पसंद होता उनको डॉग्स की तरह, उनको अपनी स्पेस पसंद होती है, वैसे आप हो, क्योंकि यहाँ पे तो आपकी ऐसी वाइब लग रही है मुझे। क्राइस्ट का वो जो क्रॉस साइन होता है क्रिश्चियन का, अगेन दो तीन चीज़ें हो सकती हैं। आपको क्रिश्चियंस का जो कल्चर है बहुत पसंद है, आपकी लाइफ में कोई क्रिश्चियन बहुत सिग्निफिकेंट है आपका, या फिर जैसे मुझे है, मुझे क्रिश्चियंस की जो वेडिंग होती है मुझे बहुत पसंद है, वाइट ड्रेस, ब्राइड्समेड, पूरा वो कॉन्सेप्ट ही बहुत पसंद है। तो वैसा सा कुछ मुझे यहाँ पे लग रहा है। या फिर आप क्रिश्चियनिटी से रिलेटेड मुझे वाइब्स आ रही हैं, या तो आप भगवान में बहुत बिलीव करते हो किसी एक पर्टिकुलर, बट um, कुछ भी हो सकता है, कोई क्रिश्चियन इंसान हो सकता है आपकी लाइफ में इम्पॉर्टेंट।
स्कॉर्पियो, अब देखिए स्कॉर्पियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है या नहीं वो तो आप देखेंगे, क्यों देखिए आप अगर स्कॉर्पियो आपकी लाइफ में कोई सिग्निफिकेंस रखते हैं तो, क्योंकि स्कॉर्पियो की एनर्जी तो है, तो कोई इंसान हो सकता है स्कॉर्पियो, सन साइन या मून साइन, या नहीं भी हो सकता है, ज़बरदस्ती ना फिट करें अगर कोई नहीं है तो छोड़ दें उसको वहीं पे ही। सेफ्टी पिन, अब देखिए सेफ्टी पिन हमें बताता है कि जैसे सेफ्टी पिन आप आप डालते हो, साड़ी के पल्लू पे डालते हो, तो उसके बाद आपको पता है ना पल्ला इधर का इधर हिलेगा नहीं, वो है इंटैक्ट रहेगा, वो वैसे ही, वो आप एश्योरेंस होती है आपको। तो यहाँ पे ना वो आपको सेफ्टी की कमी है। यहाँ पे सेफ्टी पिन का आना का मतलब ये नहीं है कि आपको सेफ्टी मिल रही है, मेरे ख्याल से आपको सेफ्टी की ज़रूरत है, आपको वो एश्योरेंस नहीं है आगे फ्यूचर की, क्या होने वाला है, क्या मैं सेफ रहूँगी, क्या मेरे आसपास वाले लोग सेफ रहेंगे, कहीं कुछ हो तो नहीं जाएगा, कहीं कुछ मुझे तो नहीं हो जाएगा, कहीं ये इंसान मेरे से दूर तो नहीं हो जाएगा। बहुत ज़्यादा है। तो <clears throat> प्लीज़ थोड़ा सा ये चीज़ों को सोचना कम करें। सेफ्टी ना सबसे पहले आपके अंदर से शुरू होती है। जब तक आप ये सोचते रहोगे, मैं आपको एक एक ट्रिक बताती हूँ, जब तक आप ये सोचते रहोगे कहीं ये इंसान मुझसे दूर तो नहीं हो जाएगा, मुझे छोड़ के तो नहीं चला जाएगा, आप यूनिवर्स को ये इंडिकेशन दे रहे हो। यूनिवर्स वहाँ पे बैठा हुआ चिल मार रहा है, वो सोच रहा है मैंने तो Aquarius को सब कुछ दे रखा है। फिर all of a sudden Aquarius को, यूनिवर्स को Aquarius की वाइब आती है कि Aquarius ये सोच रहा है कि कहीं इंसान चला ना जाए, और यूनिवर्स कंफ्यूज हो जाता है। यूनिवर्स सोचता है मैंने तो सब कुछ दे रखा है, बट ये तो सोच रहा है कि कहीं ये चला ना जाए इंसान। तो उस कंफ्यूजन में ना यूनिवर्स वो इंसान, वो चीज़, वो पैसा, वो चीज़ें आपसे ले लेता है। तो अगर आप चाहते हो कि आपसे कोई इंसान या कोई भी, एक कहते हैं ना खुशी रहे, खुशी रहे तो आप खुश रहो, खुश रहोगे, पॉजिटिव सोचोगे तो ही खुशी होएगी। जब कंफ्यूज्ड वाइब्स यूनिवर्स को दोगे तो वापस वो भी यूनिवर्स भी कंफ्यूज होगा और यूनिवर्स आपसे चीज़ें ले लेगा। पॉजिटिव रहें, डर में मत जिएं, डिपेंडेंट होके मत जिएं किसी पे, होके या होने वाले हैं अगर तो वैसे मत जिएं। उस ज़िंदगी का तो कोई कोई वो ही नहीं है, कोई मज़ा नहीं है किसी और पे डिपेंडेंट होना इमोशनली या फाइनेंशियली। एक होता है आप किसी पे इमोशनली डिपेंडेंट हो और वो इंसान आप पे फाइनेंशियली डिपेंडेंट है तो तो बैलेंस हो रहा है, बट सारी चीज़ें डिपेंडेंट होना एक ही इंसान पे, वो चीज़ ठीक नहीं है। ठीक है, तो ये थी Aquarius आपकी जून मंथ की रीडिंग। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें मेरी वीडियो, शेयर करें मेरी वीडियो, कमेंट करके मुझे बताएं कैसी लगी, और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को imraamaa tarot को, और पार्ट बनिए मेरी imraamaa फैमिली का। मुझे बहुत अच्छा लगेगा guys. Okay, thank you, bye.